दोस्तों एक नियत दिन्चर्य की अवश्चत्ता क्या है तुम्हें अपनी सुविदा और स्वास्ते के नियमों का ध्यान में रखते हुए अपनी एक नियत दिन्चर्या बना लेनी चाहिए और फिर दढ़ता पूर्वक उसी पर चलते रहना चाहिए कि समय का विवाजत यदि ठीक परकार किया जाए उस कारेकर्म का कड़ाई के साथ पालन किया जाता रहेगा तो आलस्य और प्रमाज में योही बरबाद होते रहने वाला बहुत सा समय बच सकता है और उस बच्चे हुए समय का सुववस्तित उपयोग करके मनुस्य स्वास्त्य को ही नहीं सुदाता वरंग उन्नती के अने को दुवार खोल लेता है संसार का एक भी उन्नत जील व्यक्ति ऐसा नहीं हुआ है जिसने अपना तैनिक कारेकरम बना कर समय की बरबादी को ना रोका हो आलसी और फुवड लोग बहुत दीमिकती से धीरे धीरे चहकते हुए सहज और थोड़े से काम में गंटो बुजार देते हैं कुछ लोग के काम पूरा होने से पहले नया काम शुरू कर देते हैं और पहले काम को अधूरा ही पड़े रहने देते हैं ऐसे लोगों का कोई भी काम पूरा नहीं हो पाता है चाहिए यह कि जो काम समय से किया जा सके उसे धीक तरह से कर लेना चाहिए, तभी दूसरे काम को आरम करना चाहिए, दस अदूरे काम करने की अपेच्चा, दो पूरे काम करना सदा अधिक लाप्रक्षिदोता है, इसलिए हमें अपनी एक निय दिंचर्या की अवश्यक्ता होती है, जो इंसान अपनी दिंचर्या के अनुसा चलते हैं वे अपनी सफलता का रास्ता आसान बना लेते हैं इसलिए भाईयों एक नियमे दिन चर्य बनाईए और उस पर कारे करने में जुड़ जाईए आप सफल होकर ही रहोगे